अच्छा जी, स्क्रीन पर एक क्वेश्चन नज़र आ रहा होगा hamid limited के नाम से। ये learning curve का क्वेश्चन है, ठीक है ना। learning curve का ये क्वेश्चन है, hamid limited के नाम से learning curve का एक क्वेश्चन है। और learning curve का फॉर्मूला आप लोगों को याद है? learning curve का क्या फॉर्मूला होता था? Y is equals to A X power B, ठीक है, Y is equals to A X power B। इसमें हमारे पास जो Y है वो एवरेज होता था। जो हमारे पास Y है वो क्या होता था? Average time. जो हमारा A है वो होता था टाइम फॉर फर्स्ट यूनिट या फर्स्ट बैच। चलो जी, अब मैं सवाल को रीड करूंगा। सवाल को रीड कर कर ना आप लोगों को मैं सॉल्व करने के लिए पाँच से सात मिनट दूंगा। अच्छा, इसमें लिखा हुआ है Hamid private limited HPL has received an order for supply of a new product. The planning department has estimated that for the first batch of 500 units, the per unit revenue or cost will be as follows: selling price, direct material, direct labor, variable production overheads, fixed production overheads, selling expenses. HPL has a learning curve of 80% for all new products. The units are produced in batches of 500 units and the learning effect applies to the first 8 batches only. Note, log 0.8 divided by log of 2 is equals to negative 0.322. Compute the minimum quantity that would allow HPL to earn a contribution margin of 20% of sales, 15 marks. तो सवाल कुछ इस तरह से कि एक कंपनी है और वो कुछ प्रोडक्ट्स बनाती है और जो प्रोडक्ट्स वो बनाती है वो पाँच पाँच सौ यूनिट्स के बैचेस में बनाती है, पाँच पाँच सौ यूनिट्स के बैचेस में बनाती है। जो रेवेन्यू और कॉस्ट की अमाउंट है वो उसमें सेलिंग प्राइस है, मटेरियल है, लेबर है, वेरिएबल प्रोडक्शन ओवरहेड्स है, फिक्स प्रोडक्शन ओवरहेड्स है और सेलिंग एक्सपेंसेस हैं। HPL has a learning curve of 80% for all new products. The units are produced in batches of 500 units की प्रोडक्शन 500 के बैचेस में होती है और learning curve जो है वो 8 बैचेस तक अप्लाई होगा। आपके पास एक जो है वो लर्निंग का कोएफिशिएंट भी दिया हुआ है, Which means कि ये आपने कंप्यूट नहीं करना। Compute the minimum quantity that would allow HPL to earn a contribution margin of 20% और आपको ये पता करना है कि भाई अगर 20% का कंट्रीब्यूशन मार्जिन चाहिए हो तो हमें कितने बैचेस जो है वो बनाने पड़ेंगे या यूनिट्स बनाने पड़ेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि भाई हमारी जो आ, क्या कहते हैं सेलिंग प्राइस है वो कितनी है एक यूनिट की। एक यूनिट की सेलिंग प्राइस है साढ़े चार सौ। अगर मुझे ट्वेंटी परसेंट का कंट्रीब्यूशन मार्जिन चाहिए, अगर मुझे ट्वेंटी परसेंट का कंट्रीब्यूशन मार्जिन चाहिए, अगर मुझे ट्वेंटी परसेंट का कंट्रीब्यूशन मार्जिन चाहिए तो इसका मतलब मेरा जो सेल, मेरी जो वेरिएबल कॉस्ट होनी चाहिए, मेरी जो वेरिएबल कॉस्ट होनी चाहिए वो साढ़े चार सौ का एटी परसेंट होनी चाहिए। ठीक है, अगर मुझे साढ़े चार सौ का एटी परसेंट मेरी वेरिएबल कॉस्ट होगी, बीस परसेंट मेरा सी एस रेशो या कंट्रीब्यूशन मार्जिन होगा विच इज़ थ्री सिक्सटी। ये टोटल वेरिएबल कॉस्ट होगी। अच्छा, डायरेक्ट मटेरियल की जो वेरिएबल कॉस्ट है एक यूनिट पर वो एक सौ अस्सी रुपये होगी, उसमें किसी किस्म का कोई चेंज नहीं है। अच्छा जी, इसके बाद जो सेलिंग एक्सपेंसेस हैं वेरिएबल वाले जो पर यूनिट बीस रुपये दिए हुए हैं <clears throat> वो ट्वेंटी हो गए। फिक्स्ड प्रोडक्शन ओवरहेड्स को पहली बात हम इग्नोर करते हैं। क्यों इग्नोर करते हैं? इसलिए क्योंकि हमारे सवाल में कंट्रीब्यूशन मार्जिन का जिक्र हुआ हुआ है, और जब जिक्र कंट्रीब्यूशन मार्जिन का हुआ हुआ होता है तो कंट्रीब्यूशन मार्जिन का ये मतलब होता है कि फिक्स्ड प्रोडक्शन कॉस्ट हम उसमें अकाउंट फॉर नहीं करेंगे। ठीक है ना, ये आपके पास सेलिंग एक्सपेंस है। दूसरी बात ये हो गई कि जो मेरी डायरेक्ट लेबर की कॉस्ट या वेरिएबल प्रोडक्शन ओवरहेड्स की कॉस्ट है, ये दोनों कॉस्ट लेबर आवर्स पर डिपेंड करती है। अगर लेबर आवर्स कम हो जाएंगे तो ये कॉस्ट कम हो जाएगी, अगर लेबर आवर्स बढ़ जाएंगे तो ये कॉस्ट बढ़ जाएगी। वेरिएबल प्रोडक्शन ओवरहेड जो है वो लेबर की कॉस्ट का पच्चीस परसेंट है। इसका मतलब मैं ये कह सकता हूँ कि पर, per hour variable production overheads plus labour cost, per hour variable production overheads plus labour cost जो है ना वो सौ multiplied by one point two five. Why? Because एक घंटे में लेबर को सौ रुपये देता हूँ और हर सौ रुपये के अगेंस्ट पच्चीस परसेंट मुझे वेरिएबल प्रोडक्शन ओवरहेड्स भी पे करने पड़ते हैं, तो एक सौ पच्चीस बना। अब ये जो है ना, ये per hour variable cost constant नहीं है, मतलब पर आवर तो सेम है, पर आवर तो एक सौ पच्चीस है, लेकिन अगर मैं कम यूनिट्स बनाऊंगा, सॉरी अगर लेबर की लर्निंग होगी तो लेबर आवर्स कम हो जाएंगे, लेबर आवर्स कम हो जाएंगे तो कॉस्ट कैसे आनी है? पर आवर रेट यानी कि 125 मल्टीप्लाइड बाय लेबर आवर्स, वो कॉस्ट भी कम हो जाएगी। तो हम एक काम करते हैं कि आ, जो वेरिएबल कॉस्ट डिपेंड करती है लेबर आवर्स पर वो कितनी होगी ये निकालते हैं। ये टोटल वेरिएबल कॉस्ट, इसमें से मटेरियल, ये तो लेबर आवर्स कम हो जाए ज़्यादा हो जाए चेंज नहीं होगा। ये सेलिंग एक्सपेंसेस, लेबर आवर्स कम हो जाए ज़्यादा हो जाए ये भी चेंज नहीं होगा। यानी कि 160 की वो वेरिएबल कॉस्ट है, 160 की पर यूनिट, 160 की पर यूनिट, 160 की पर यूनिट वो वेरिएबल कॉस्ट है जो लेबर आवर्स पर डिपेंड करेगी। अगर मुझे साढ़े चार सौ का बीस परसेंट कंट्रीब्यूशन चाहिए तो इसका मतलब मेरी वेरिएबल कॉस्ट अस्सी परसेंट होगी। अस्सी परसेंट की वेरिएबल कॉस्ट यानी कि थ्री सिक्सटी, उसमें से वन एट्टी मटीरियल होगा, बीस रुपये सेलिंग एक्सपेंसेस हो गए, बच गए one hundred and sixty per unit. ये वो वाली वेरिएबल कॉस्ट है जो लेबर आवर्स पर डिपेंड करेगी। ये वो वाली वेरिएबल कॉस्ट है जो लेबर आवर्स पर डिपेंड करेगी। अच्छा, एक घंटे के लिए लेबर सौ रुपये लेता है, वेरिएबल प्रोडक्शन ओवरहेड पच्चीस परसेंट यानी कि पच्चीस रुपये होते हैं, यानी कि पर आवर मुझे कॉस्ट पड़ती है एक सौ पच्चीस। अब अगर मुझे पर यूनिट वेरिएबल कॉस्ट जो लेबर की और आ, क्या कहते हैं वेरिएबल प्रोडक्शन ओवरहेड्स की वो वन सिक्सटी चाहिए, तो इसका मतलब ये है कि एक यूनिट कितनी देर में बन जाना चाहिए? One sixty divided by one twenty five ना, वन सिक्सटी टोटल कॉस्ट है, one twenty five per hour cost है, वन पॉइंट टू एट। इसका मतलब अगर एक यूनिट, अगर एक यूनिट, अगर एक यूनिट ऑन एन एवरेज, अगर एक यूनिट ऑन एन एवरेज 1.28 आवर्स में बन जाएगा, अगर एक यूनिट ऑन एन एवरेज 1.28 आवर्स में बन जाएगा तो ये मामलात अचीव हो जाएंगे। यानी कि मेरी per unit variable production overheads और लेबर की ये कॉस्ट होगी, सेलिंग की ये कॉस्ट होगी, मटेरियल की ये कॉस्ट होगी, टोटल वेरिएबल कॉस्ट ये होगी, और सेलिंग प्राइस में से वेरिएबल कॉस्ट माइनस करूँगा तो 20% कंट्रीब्यूशन बच जाएगी। ठीक है, मैं एक बार ब्रीफली, एक बार ब्रीफली यहाँ तक की सारी बातें रिपीट कर देता हूँ। एक बार ब्रीफली यहाँ तक की सारी बातें रिपीट कर देता हूँ। सवाल के हिसाब से मुझे एक यूनिट साढ़े चार सौ का बेचना है। सवाल की रिक्वायरमेंट के हिसाब से मुझे बीस परसेंट का कंट्रीब्यूशन मार्जिन चाहिए। तो अगर मुझे बीस परसेंट का कंट्रीब्यूशन मार्जिन चाहिए तो इसका मतलब मेरी वेरिएबल कॉस्ट एट्टी परसेंट होगी, यानी कि साढ़े चार सौ का एट्टी परसेंट which is three sixty. सवाल के हिसाब से एक यूनिट पर एक सौ अस्सी का मटेरियल और बीस रुपए के वेरिएबल सेलिंग एक्सपेंसेस लगेंगे। ये दोनों चीज़ें बीस रुपये और एक सौ अस्सी रुपये लिखा हुआ है, बताया हुआ है, बोला हुआ है।
तो इसका मतलब ये हो गया कि अगर टोटल वेरिएबल कॉस्ट 360 होगी और उसमें 180 मटेरियल होगा और 20 रुपए सेलिंग एक्सपेंसेस होंगे, तो इसका मतलब ये हो गया कि मटेरियल और सेलिंग एक्सपेंसेस को हटाकर जो वेरिएबल कॉस्ट होगी वो 160 होनी चाहिए। और ये 160 क्या होगा? डायरेक्ट लेबर और वेरिएबल प्रोडक्शन ओवरहेड्स, ये दो चीज़ें रह गई हैं। फिर सवाल के हिसाब से एक यूनिट बनाने के लिए लेबर सौ रुपये लेता है, सवाल के हिसाब से एक यूनिट बनाने के लिए लेबर सौ रुपये लेता है और डायरेक्ट लेबर की कॉस्ट सौ का पच्चीस परसेंट होती है। डायरेक्ट लेबर की कॉस्ट सौ का पच्चीस परसेंट होती है, यानी कि hundred multiplied by one point two five, एक सौ पच्चीस रुपये पर आवर मुझे लेबर और वेरिएबल ओवरहेड्स की कॉस्ट पड़ती है। तो अगर पर यूनिट लेबर और वेरिएबल ओवर वेरिएबल ओवरहेड्स और लेबर की कॉस्ट 160 होनी चाहिए तो एक यूनिट 1.28 आवर्स में ऑन एन एवरेज बन जाना चाहिए, तब ये सब अचीव होगा। ये मैं एक दो बार रिपीट कर चुका हूँ रिकॉर्डिंग में, दोबारा से आपको इसकी रिपीटेशन मिलेगी। अच्छा, फर्स्ट बैच कितनी देर में बनता है? सर फर्स्ट बैच में 500 यूनिट्स है और हर यूनिट बनता है दो घंटे में, यानी कि ए हो गया हज़ार। अच्छा वाई यानी कि जो एवरेज टाइम है ना, एवरेज टाइम, एवरेज टाइम जो मुझे चाहिए अगर मुझे 20% का सी एस रेशो अचीव करना है, वो क्या होगा? 500 बैचेस एक यूनिट में है, ऑन एन एवरेज एक यूनिट 1.28 आवर्स में बनेगा, तो वो सारी बातें होंगी जो इस 1.28 के ऊपर लिखी हुई हैं। इसका मतलब ऑन एन एवरेज एक बैच जो है वो 640 आवर्स में बन जाना चाहिए। अच्छा बी हमें दिया हुआ है, अच्छा जी बी हमें दिया हुआ है, ठीक है ना, बी जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है नेगेटिव 0.322। तो अब हम अपना फॉर्मूला लगाते हैं, y is equals to A X power B, ठीक है। तो 640 डिवाइडेड बाई 1000, 640 डिवाइडेड बाई 1000, ये 0.64 बनता है। 0.64 is equals to x की पावर नेगेटिव 0.322। उसके बाद नेगेटिव 0.322 उल्टे हाथ पर जाएगा तो 0.64 की power 1 divided by 1 divided by negative 0.322, 0.64 की power 1 divided by negative 0.322, तो x की जो वैल्यू आती है ना वो 4 आती है।
और <clears throat> फोर का क्या मतलब है? फोर का मतलब ये है कि आपको चार बैचेस बनाने होंगे अगर आपने ये सी एस रेशो अचीव करना है और ये वाली कॉस्ट अचीव करनी है। अच्छा जी, तो फोर बैचेस का मतलब कितने यूनिट्स हैं? हर बैच में अगर 500 यूनिट्स हैं तो 2000 यूनिट्स हैं। इसका मतलब मुझे 2000 यूनिट्स बनाने होंगे, इसका मतलब मुझे 2000 यूनिट्स बनाने होंगे अगर मुझे 20% का सी एस रेशो अचीव करना। तो अब मैं एक काम करता हूँ कि ये जो ब्रीफ सी मैंने 15 20 25 मिनट की रिकॉर्डिंग करी है, ये रिकॉर्डिंग आपको प्रोवाइड करता हूँ, आप इसको दोबारा से देखो और व्हाट्सएप पर मुझसे क्वेश्चंस पूछ लो।